तो आज के इस वीडियो में हम आपसे बात करने वाले हैं kolkata में all factory job के बारे में। जितना भी वैकेंसीज kolkata में है सारा का सारा एक्सप्लेनेशन करेंगे। बहुत सारे वैकेंसीज kolkata में है, उसका एक्सप्लेनेशन करेंगे, आपको इन्फॉर्मेशन देंगे। वीडियो को पूरा देखिएगा, वीडियो में पूरा बने रहिएगा ताकि आपको पता चल जाए कि हम क्या क्या आपके साथ में एक्सप्लेनेशन करने वाले हैं, क्या क्या आपके साथ में शेयर करने वाले हैं। बस आपसे एक रिक्वेस्ट है, वीडियो में पूरा बने रहें, आपको पूरा डिटेल्स मिल पाएगा। तो आपसे एक और बात कहना है कि देखिए दोस्तों, आपको अगर इन्फॉर्मेशन चाहिए, हमारा क्वालिटी नहीं चाहिए। हम बहुत कोशिश करते हैं कि हम अपने वीडियो में क्वालिटी आपको दे, लेकिन इसके बाद ये वीडियो बनने के बाद हो सके आपको क्वालिटी ना मिल पाए, वो क्वालिटी हम आपको देना चाहे आपको ना मिल पाए, तो इसके लिए सॉरी। इन्फॉर्मेशन लेने की कोशिश कीजिएगा, क्योंकि हो सके तो आपको ये जो पर्दा है ये सब नहीं मिल पाएगा, ये बैकग्राउंड नहीं मिल पाएंगे, हो सके मेरा थोबड़ा जो शकल का थोबड़ा है वो भी उतना साफ सुथरा नहीं रहेगा, क्योंकि हमें पता है हम किसी अदर एरिया में जा रहे हैं और अदर एरिया में जाने का वजह है कि हमें वहां से कनेक्ट करना है लोगों को, मतलब कनेक्ट करना है लोगों को, कनेक्ट करना है कंपनीज को कनेक्ट करना है, वहां से लोगों को, मतलब यहाँ से बिहार से यू पी से बहुत सारे कैंडिडेट को मतलब काम देना है, यहाँ से प्रोवाइड कराना है। तो आपसे यही कोशिश रहेगा कि थोड़ा हम बिजी रहे, थोड़ा छोटा छोटा क्लिप भी डाले यूट्यूब पर, तो आप समझ जाए, आप ज़्यादा क्वेश्चन ना करें कि सर आपकी वीडियो का क्वालिटी ठीक नहीं है। वॉइस ठीक ठाक मिलेंगे, जो आवाज़ है हमारा क्लियरली मिलेगा आपको, लेकिन अगर जो क्वालिटी है वो इम्प्रूव नहीं होता है, इसके लिए हम पहले ही सॉरी बोल देते हैं, क्योंकि वहाँ जाने के बाद बाद हो सकता है क्वालिटी बहुत ही अच्छा भी मिल पाए ना भी मिल पाए, इसके लिए पहले ही हम I think बोल देते हैं, आप मैनेज करते रहिएगा। चलिए दोस्तों, एक्सप्लेनेशन करते हैं जॉब का, आपको पूरा डिटेल्स देंगे। देखिए दोस्तों, सबसे पहली बात फैक्ट्री का ही हम बात कर रहे थे, तो फैक्ट्री में कोई भी कैटेगरी में आपको जॉब चाहिए, सिंपली कोई भी कैटेगरी में, मान लिया कि कोई भी फैक्ट्री में आपको जॉब चाहिए, रबर कंपनी, ये सब वो सब, आ, कोई भी फैक्ट्री में, जैसे कि kolkata में वो प्रेजेंट होना चाहिए और वो फैक्ट्री में आपको जॉब चाहिए, तो वो फैक्ट्री में भी हम आपको जॉब अवेलेबल करवा के देंगे, जॉब आपको प्रोवाइड करवा देंगे एजेंसी बेसिस से। तो आपको कंडीशंस तो पता होगा, एजेंसी में आपको पे करना पड़ता है, तो एजेंसी का नंबर आपको हम डायरेक्टली डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे, आप जाकर के बातें कर सकते हो कि सर ये फैक्ट्री में वैकेंसी खाली है क्या। देखिए फैक्ट्री लाइंस में सबसे पहली बात, इसमें रूम फैसिलिटी जो लॉज रहता है, लॉज में बेड एक मिलता है, वो आपको सबको फ्री में मिलता है, लॉजिंग फैसिलिटी फ्री में रहता है, और फूडिंग फैसिलिटी का ये कंडीशंस होता है, फूड किसी में भी फ्री नहीं होता है। कैंटीन फैसिलिटीज अवेलेबल रहते हैं जो आपको फ्री में नहीं मिलता है, pay for the job, pay for the job रहता है, ये रहता है, और पे फॉर the food रहता है जो आपको खाना खुद से खरीद के खाना पड़ता है, और खरीद के नहीं कैंटीन में अगर खाते हो तो मंथली आप पे कर सकते हो। दोस्तों बात करेंगे जो क्राइटेरिया है उसका, तो क्राइटेरिया आपको हम बता देते हैं, क्राइटेरिया इसमें कुछ भी नहीं है। आप बात करते हो आपका इसमें ऑन the spot joining है, same day same day joining है, बट इसमें पे फॉर the job है। जाओगे एजेंसी में पे करोगे, वहां से कंपनी का एड्रेस दे देंगे, वहां से कंपनी में आपको आदमी जो है कलेक्ट कर लेगा, सुपरवाइजर हो, इंचार्ज हो या फिर कोई भी हो, आदमी आपको कलेक्ट कर लेगा। फाइनली दोस्तों कहने का मतलब यह है कि जितना भी फैक्ट्री लाइंस में है सब में जो पेमेंट डेट रहता है एक से दस तारीख का पेमेंट डेट रहता है।
कोई भी क्राइटेरिया में अलग हो सकते हैं, कोई कंडीशंस में अलग हो सकते हैं, लेकिन जो कंडीशंस है वो ठीक ठाक है एक से दस तक। चलिए दोस्तों बात करते हैं जो आपका एजुकेशन है, इसमें एजुकेशन कुछ नहीं होता है और एजुकेशन के नाम पर आपको अनपढ़ हो तो भी चल जाओगे। लेकिन देखिए दोस्तों फैक्ट्री हेल्पर में जॉब करने के लिए एक चीज़ आपको होना चाहिए, तो आपको अगर फैक्ट्री हेल्पर में काम करने जा रहे हो ना तो आपको ऐसे नहीं चलेगा। सबसे पहली बात आपको हार्ड वर्कर होना चाहिए। अगर कहीं पर आपने छः घंटे आठ घंटे की ड्यूटी की है या फिर कहीं पर भी कुछ नॉर्मल काम किया है और सोचते हो कि यहाँ पर जाके हम काम कर लेंगे, वहाँ पर जाके हम वो अपॉर्चुनिटीज हासिल कर लेंगे, तो ये आपसे कैपेबिलिटी नहीं है, नहीं हो पाएगा। प्लीज़ don't try, आप नहीं जाए सो ही ठीक है, आप नहीं जाइएगा वही ठीक है। क्योंकि देखिए दोस्तों जाते हो वहाँ पर पे करते हो एजेंसी को, पे करने के बाद आप कहते हो कि हमें जॉब बहुत भारी लग रहा है, हमें नहीं करना है, तो फैक्ट्री हेल्पर का कोई फैक्ट्री हेल्पर से राय ले लो, उसके बाद जाओ। क्योंकि फैक्ट्री हेल्पर में बहुत हार्ड काम होता है, हम पहले ही बोल रहे हैं। अगर पैसा कहीं पे पे करते हो, अगर वहाँ पर जाते हो और वहाँ पर आपको बुरा लगता है तो वहाँ वो पैसा रिफंड नहीं होता, हम पहले भी बोल देते हैं। चलिए दोस्तों वीडियो पसंद आता है लाइक कीजिएगा, अगर आपको वीडियो पसंद नहीं आता, आपने वीडियो यहाँ तक देख लिया, आपका बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों कि इतना हमें पसंद करते हैं कि वीडियो पूरा देखा है। चलिए दोस्तों।